वहीं Bihar के मंत्री Ashok Chaudhary ने अपने एक ट्वीट पर सफाई देकर ये कहा है कि उनके बयान पर Bihar की सियासत में घमासान थमने का नाम नहीं ले रहा है। आरएलएम चीफ उपेंद्र कुशवाहा ने कहा कि Ashok Chaudhary का ट्वीट आपत्तिजनक है। क्या कोई अपने गार्जियन के बारे में ऐसा बोल सकता है? Nitish जी की उम्र के बारे में बात करना ठीक नहीं है और सफाई का कोई मतलब नहीं है क्योंकि उनकी जुबान से बात निकल चुकी है। हालांकि जेडीयू नेता और केंद्रीय मंत्री राजीव रंजन उर्फ Lalan Singh ने इसे अनावश्यक विवाद बताया।
आप लोग बिना मतलब की चीज में मतलब निकालते हैं। Nitish Kumar जी इस पार्टी के सर्वमान्य नेता हैं। कोई भी पार्टी का नेता Nitish Kumar जी के बारे में ट्वीट पर क्या बोलेगा? तो ये अनावश्यक आप लोग विवाद को विवाद पैदा करते हैं।
देखिए, उनका ट्वीट तो बहुत ही आपत्तिजनक है। अब घर में कोई गार्जियन है जिसके बारे में इस तरह की बात कहीं से इसको उचित नहीं कहा जा सकता है। माननीय मुख्यमंत्री Nitish Kumar जी की उम्र से क्या लेना देना है। Nitish Kumar जी का योगदान Bihar के लिए इतना शानदार रहा है कि हमेशा इतिहास उनको याद रखेगा और आज भी हर तरह से रात दिन Bihar के विकास के लिए Nitish जी काम कर रहे हैं। और उनके बारे में उम्र का हवाला देकर के कोई व्यक्ति इस तरह से तंज कसे तो यह बिल्कुल गैर मुनासिब है, बिल्कुल गलत है, आपत्तिजनक है। कैसे उन्होंने किया यह सवाल उनका है, लेकिन व्यक्तिगत रूप से मुझको तो बहुत ही आपत्तिजनक उनका यह।
तो दरअसल ये पूरा विवाद मुख्यमंत्री Nitish Kumar के करीबी मंत्री Ashok Chaudhary के सोशल मीडिया एक्स पर एक पोस्ट से शुरू हुआ, जिसमें Ashok Chaudhary ने बिना नाम लिए लिखा था कि एक उम्र के बाद कोई आपको पूछे या ना पूछे, कोई पीठ पीछे आपके बारे में गलत कह रहा है तो दिल पर लेना छोड़ दीजिए, अपने हाथ कुछ नहीं है, अनुभव आने पर भविष्य की चिंता करना छोड़ दीजिए। Ashok Chaudhary के इस ट्वीट पर हड़कंप मच गया। सियासी गलियारे में से Nitish Kumar पर तंज के रूप में लिया गया। खबर यह है कि सीएम ऑफिस बुलाकर Ashok Chaudhary को फटकार लगाई गई। सीएम Nitish Kumar से मिलने के बाद Ashok Chaudhary ने सफाई दी कि अगर वो Nitish Kumar को अपना पिता मानते हैं तो ऐसा ट्वीट उनके लिए कतई नहीं करेंगे। उन्होंने कहा कि मेरा एक्सपोज जनरल था, मैं Nitish Kumar के खिलाफ क्यों ट्वीट करूंगा।
मंत्री Ashok Chaudhary का एक ट्वीट आया जिसके बाद जेडीयू के ही अंदर से बयान आया कि इस तरह के तंज नहीं कसे जाने चाहिए। हमारे साथ खुद मंत्री Ashok Chaudhary जी हैं। आप सीएम आवास में लगभग 1.5-2 घंटे तक बैठे थे, वहां से निकल के आए। क्या विवाद हो गया आपके सोशल मीडिया पोस्ट को लेकर चौधरी जी?
कहाँ क्या विवाद है हमको बताइए। जितना जिसकी समझ है उसी हिसाब से बुद्धि लगाता है। अब किसी की बुद्धि छोटी है तो हम क्या कर सकते हैं।
किसी व्यक्ति की बुद्धि छोटी है तो मैं उसके लिए क्या कर सकता हूँ? आधा गिलास किसी को भरा दिखता है, किसी को वही आधा गिलास खाली दिखता है। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में चले जाइएगा तो दोनों तरफ के वकील का सुनिएगा बात, बहस, तो लगेगा कि वो भी ठीक है, ये भी ठीक है। आर्गुमेंट समझने का है ना, लेकिन अल्टीमेटली जो निर्णय होता है वो तो जज करते हैं ना।
आपका निशाना Nitish Kumar की तरफ था, जैसा कि पार्टी के लोग भी।
जिस क्यों Nitish Kumar पर क्यों होगा? Nitish Kumar पर, Nitish Kumar को हम मानस पिता मानते हैं। जिस व्यक्ति ने राजनीति में पूरी ताकत देने का काम किया मुझको, जितना स्नेह और प्यार Nitish Kumar हमको देते हैं, हमको नहीं लगता है कि शायद जीवन में, राजनीति जीवन में हमने कांग्रेस से शुरुआत की, कोई किसी ने इतना हमें प्यार नहीं दिया। हम Nitish Kumar को क्यों करेंगे?